जय हिंद। दोस्तों, मेरे एक क्लाइंट ने मुझसे सवाल पूछा है, मेरे क्लाइंट ने नहीं, मेरे यूट्यूब चैनल के व्यूअर्स ने ये सवाल पूछा है। अगर वो मेरे क्लाइंट होते तो शायद ऐसी नौबत आती ही नहीं। और अगर आप मेरे क्लाइंट बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप उस कॉन्टैक्ट नंबर के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। तो हमारे एक व्यूअर्स ने मुझसे सवाल पूछा है कि पचास हज़ार की एसआईपी चल रही है, जो कि मंथली एसआईपी है, और ITR फाइल नहीं करते हैं। अब ये जो लाइन है ना कि क्या टैक्स की नोटिस आ सकती है, ये मैंने अपने तरफ से जोड़ा है, क्योंकि उन्होंने इस तरह का सवाल पूछा है तो उनके मन में कहीं ना कहीं टैक्स को लेकर के कोई ना कोई चिंता या फिर संकोच है। वो पचास हजार रुपये की पर मंथ की एसआईपी करते हैं और ITR फाइल नहीं करते हैं। तो ITR के बारे में जाने, टैक्स के बारे में जाने, उससे पहले कुछ और बातें हम जान लेते हैं ताकि हमारा जो कॉन्सेप्ट है ना वो पूरी तरह से क्लियर हो सके। देखिए, जब हम Mutual fund में invest करते हैं तो Mutual fund का investment पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट होता है और कैशलेस होता है। Mutual fund में आप कैश जमा नहीं कर सकते हैं। जब भी आप जमा करेंगे तो यूपीआई के माध्यम से, आरटीजीएस, एनईएफटी, नेट बैंकिंग, इन्हीं माध्यमों से invest कर सकते हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है कि आप बैंक अकाउंट के माध्यम से invest करेंगे। मेथड कुछ भी हो सकता है, यूपीआई, नेट बैंकिंग, आरटीजीएस कुछ भी हो सकता है। और एक बात आपको और भी नहीं भूलनी चाहिए कि आप अगर किसी बैंक अकाउंट के माध्यम से invest करके उस बैंक अकाउंट को अगर क्लोज कर देते हैं, तब भी उस बैंक अकाउंट का डिटेल या फिर स्टेटमेंट निकाला जा सकता है। एक बैंक अकाउंट का जो स्टेटमेंट है वो कभी भी डिलीट नहीं होता है। आपने भले ही उस बैंक में अपना जो अकाउंट है उसको क्लोज कर दिया, लेकिन जो भी ट्रांजैक्शन उस बैंक अकाउंट के अंदर में हुआ है वो जीवन भर जिंदा रहेगा जब तक वो बैंक रहेगी। जो भी रेगुलेटरी होगी आरबीआई की, उसके हिसाब से वो जो ट्रांजैक्शन है वो जीवित रहेगा। तो कभी भी देखा जा सकता है कि आपने कहाँ कहाँ किसको किसको invest किया है। तो Mutual fund में ट्रांसपेरेंट तरीके से और कैशलेस investment होता है, तो हम अपना जो ट्रांजैक्शन है वो किसी भी हाल में नहीं छुपा सकते हैं कि हमने कितना invest किया है। अब दूसरी बात, जो गवर्नमेंट के तरफ से हमें लीगल डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं उसमें क्या होता है, पैन कार्ड होता है, आधार कार्ड होता है, वोटर आईडी कार्ड होता है, पासपोर्ट होता है, राशन कार्ड होता है, मनरेगा कार्ड होता है। इस तरह के जो डॉक्यूमेंट होते हैं वो या तो गवर्नमेंट जारी करती है या फिर गवर्नमेंट की संस्थाएं जारी करती है। और Mutual fund वगैरह में invest करने के लिए मेजर दो कार्ड लगते हैं, एक पैन कार्ड और दूसरा आधार कार्ड। अगर ये चीज़ है आपके पास तो Mutual fund में invest कर सकते हैं। देखने वाली बात यहाँ पे ये है कि जो डॉक्यूमेंट्स गवर्नमेंट ने जारी किया है, क्या उस डॉक्यूमेंट की डिटेल के पास गवर्नमेंट की पहुंच नहीं होगी? गवर्नमेंट के पास एक फिंगर टिप पे सारी जो डिटेल है आपकी वो अवेलेबल होती है कि आपने कहाँ invest किया है, क्या आपने share market में लगाया है, क्या आपने Mutual fund में पैसा लगाया है, आपके पास कैश कितना है, बॉन्ड कितना है, डेट कितना है, ये सारी चीज़ें एक क्लिक पर गवर्नमेंट अपने पास हासिल कर सकती है। तो आपको ये भूल में तो कभी रहना नहीं चाहिए कि हमने कोई भी investment किया है और हम उसको छुपा लेंगे।
गवर्नमेंट जब भी चाहेगी तब आपका सारा डिटेल निकाल सकती है, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट्स गवर्नमेंट ने दिया है क्या उसकी जानकारी गवर्नमेंट के पास नहीं होगी? बिल्कुल होगी, क्योंकि वो जारी वही कर रहा है तो सारी चीज़ तो उन्हीं के पास है ना। जो भी डेटा फीड होता है या फिर जो भी डेटा बनता है, जो आप लेन देन करते हैं, जो भी एंट्री होती है, एग्जिट होती है पैन कार्ड में, आधार कार्ड में, वो सारा तो गवर्नमेंट के पोर्टल पर ही अपडेट हो रहा है, तो सारा डेटा तो उन्हीं के पास अवेलेबल है ना भाई। तो आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते हैं कि कोई भी ट्रांजेक्शन आपने किया है और आप उसको छुपा सकते हैं। तीसरी बात, ITR फाइल करने का मतलब क्या होता है? देखिए, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि ITR फाइल करने का मतलब ये होता है कि हम गवर्नमेंट को टैक्स देंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है भाई। ITR फाइल करने का मतलब ये होता है कि आप गवर्नमेंट को ये बता रहे हैं कि मेरी सालाना इनकम इतनी है, अगर वो इनकम टैक्स के दायरे से बाहर है तो आपको एक भी रुपए का टैक्स नहीं देना है। अगर आपकी इनकम टैक्सेबल है तब आपको टैक्स देना है। तो ITR फाइल करने का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि हम गवर्नमेंट को टैक्स दें, बल्कि ITR फाइल करने का मतलब ये होता है कि जो भी आप ITR में बता रहे हैं कि भाई मेरी जो सालाना इनकम है वो पाँच लाख है, सात लाख है, तो उतना इनकम गवर्नमेंट के पास दर्ज हो रहा है। जब भी आप कभी भी बड़ा investment करेंगे या फिर कोई बड़ी चीज़ें लेंगे, उस समय ITR के माध्यम से जो पैसा आपने बताया है कि हमारे पास इतना पैसा है, उसी के हिसाब से आप कोई भी चीज़ खरीद सकते हैं। वरना आप ITR फाइल नहीं करते हैं, कभी बड़ा investment करने जाते हैं या फिर बड़ी चीज़ें खरीदते हैं, तो उस समय आपको दिक्कत हो सकती है। ITR फाइल करने का मतलब ये होता है कि हम इतना पैसा कमा रहे हैं, इतना पैसा हमारा बचत होता है और इतना पैसा हमारा खर्च होता है, इतना ही सिंपल है। अगर आप टैक्स के दायरे में आते हैं तो टैक्स तो देना ही पड़ेगा, और अगर आप टैक्स के दायरे में नहीं आते हैं तो आपको टैक्स देने की जरूरत नहीं है। ITR फाइल करने के लिए बस आपको इतना करना होता है कि जो भी चार्टेड अकाउंटेंट आपके शहर में है आप उसके पास जाइए। कहीं पे ITR फाइल करने में हज़ार रुपये लगता है, कहीं पे डेढ़ हज़ार रुपये लगता है, कहीं पे दो हज़ार रुपये के आसपास में भी लगता होगा। इतना पैसा दे करके और अपने बैंक का जो भी ट्रांजेक्शन है, जो भी स्टेटमेंट है, उसको दे दीजिए कि हमने ऐसे ऐसे ट्रांजेक्शन किया है, यहाँ यहाँ पे हमारा ट्रांजेक्शन हुआ है, उसके हिसाब से आपका ITR फाइल हो जाएगा। तो आपको डरने घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। ITR फाइल करने का मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि हम गवर्नमेंट को टैक्स दें। ITR फाइल करने का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना होता है कि हम गवर्नमेंट को ये बता रहे हैं कि हमारी इनकम इतनी है, जिसमें से हमारा खर्च इतना है और हम इतना बचत करते हैं। ये हिसाब आप ITR के माध्यम से गवर्नमेंट को देते हैं। अब इनके केस में क्या है कि ये पचास हजार रुपये पर मंथ की SIP चल, चल रही है इनकी। अब देखिए, हमारा जो इनकम टैक्स का है ना, वो दो तरह का स्लैब है, एक पुराना वाला स्लैब और एक न्यू वाला स्लैब, जिसे रिजीम भी कहते हैं, पुराना टैक्स रिजीम, नया टैक्स रिजीम।
नए टैक्स रिजिम में यह है कि लगभग सात लाख रुपए तक का अगर आपका इनकम होता है तो आपको कोई भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है, और अगर बीच में कुछ टैक्सेस वगैरह कटते भी हैं तो वो भी रिफंड हो जाते हैं। इनके केस में आप देख सकते हैं कि ये लगभग छः लाख रुपया पर ईयर mutual fund में invest कर दे रहे हैं। तो अगर ये टैक्स फाइल भी करते हैं, अपना इनकम सात लाख रुपए भी बताते हैं, तब भी थोड़ा सा अपवाद वाली सिचुएशन हो जाती है कि आप छः लाख रुपए invest कर रहे हैं और मान लीजिए कि अगर आप टैक्स के दायरे में नहीं आते हैं तो एक लाख रुपए में आप अपना घर कैसे चला रहे हैं? कोई आदमी ऐसा कैसे हो सकता है कि पचास हज़ार रुपये पर मंथ invest करे और वो सिर्फ एक लाख रुपए में अपना घर चला ले? जो हमारा जो नया टैक्स रिजिम है उसके हिसाब से अगर आप सात लाख रुपए का भी इनकम फाइल करते हैं तो उसका मतलब तो यही हुआ ना कि आप छः लाख रुपए invest कर रहे हैं और एक लाख रुपए सिर्फ मात्र में अपना घर चला रहे हैं, जो पूरी तरह से इम्पॉसिबल लगता है जो आदमी पचास हज़ार रुपये पर मंथ invest करे उसके लिए। तो सबसे पहले तो आपको टैक्स फाइल करना चाहिए। देखिए, आज आप पैसा निवेश कर ले रहे हैं, आज आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही है, लेकिन कल के दिन जब ये पैसा बहुत बड़ा होगा, जब इस पैसे को आप रिडीम करेंगे, तो अभी नहीं तो उस समय आपसे पूछा जा सकता है कि भाई इतना पैसा आपके पास कैसे आया, और अगर आपके पास इतना पैसा आ रहा था तो आपने टैक्स फाइल क्यों नहीं किया। टैक्स फाइल करने का मतलब अगेन फिर से मैं आपको बता दूं, टैक्स देना नहीं होता है, गवर्नमेंट को जानकारी देनी होती है कि हम इतना पैसा ITR के माध्यम से बता रहे हैं आपको कि हमारा इतना इनकम होता है और इतना खर्च होता है, इतना पैसा हम बचत कर पाते हैं जो पैसा हम invest कर रहे हैं। देखिए, रियल लाइफ में ये होता है कि एक कॉमन इंसान बड़ी मुश्किल से अपना जो सालाना इनकम होता है ना, उसका दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट बचा पाता है। इतना ही बचा पाना बहुत मुश्किल होता है। और ज़्यादा पैसा वो लोग invest करते हैं जिनका इनकम बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपको इनकम बहुत ज़्यादा हो रहा है तभी आप बहुत ज़्यादा पैसा invest कर पाएंगे, नहीं तो अगर आपका इनकम कम होता है, आप नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं, तो बड़ी मुश्किल से आप दस बीस परसेंट अपनी इनकम का invest कर पाएंगे। तो उस हिसाब से अगर इस investment को दस बीस परसेंट या तीस परसेंट माना जाए तो इसका जो सत्तर परसेंट और है उतना इनकम इनकम माना जाएगा उस हिसाब से। तो इस हिसाब से तो यही हो रहा है ना। तो इसलिए मैं आपको राय दूंगा कि आप ITR फाइल करना शुरू कर दीजिए। दूसरी समस्या ये होती है कि ज़्यादा investment हो रहा है, जैसे इनके मामले में ज़्यादा investment हो रहा है तो क्या करना चाहिए। तो देखिए, अगर आपका ज़्यादा investment हो रहा है, जैसे इनका छः लाख रुपए सालाना हो रहा है investment, तो ऐसे केस में आप ये कर सकते हैं कि आप अपने वाइफ के नाम से invest कर सकते हैं, आप अपने मदर के नाम से invest कर सकते हैं, आप अपने फादर के नाम से invest कर सकते हैं। जैसे ये पचास हज़ार रुपये पर मंथ invest कर रहे हैं तो ये चाहे तो पच्चीस हज़ार अपने वाइफ के नाम से invest करें और पच्चीस हज़ार अपने नाम से invest करें और अच्छा खासा पाँच छः लाख सात लाख रुपए का ITR फाइल करें कि भाई हमारी सालाना इनकम सात लाख रुपए के आसपास है, जिसमें मैं इतना invest करता हूँ, लगभग तीन लाख रुपए के आसपास invest करता हूँ, तीन लाख रुपए के आसपास मेरी वाइफ invest करती है।
और अगर आप वाइफ के नाम से invest कर रहे हैं या फिर मदर फादर के नाम से invest कर रहे हैं तो उनका भी ITR फाइल कीजिए। भाई साल भर में हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये देने में कुछ नहीं बिगड़ता है, लेकिन अगर आप साल भर में हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये दे करके सीए को और ITR फाइल कर लेते हैं तो आप चैन की नींद सो भी सकते हैं। आपको इस बात का एहसास रहेगा कि हमारा जो भी investment है या फिर जो भी मेरी कमाई है उसका देख रेख एक सीए करता है, चार्टेड अकाउंटेंट करता है, सारा हिसाब मैंने उसके पास दे दिया है, तो आप चैन की नींद सो सकते हैं। लेकिन अगर आप तरीका गलत इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन ऐसे में आपको दिक्कत हो सकती है। तो देखिए, अगर इस कॉन्सेप्ट को समझा जाए तो बहुत मुश्किल भी नहीं है और बहुत आसान भी नहीं है। अगर आप ज़्यादा पैसा invest करते हैं तो ITR फाइल कीजिए। अगर आप कम पैसा invest करते हैं, जैसे मैं दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये पर मंथ invest करते हैं, तब फिर ITR अगर आप फाइल ना भी करें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेरा तो मानना यह है कि आप कितना भी invest कर रहे होंगे, अगर आप एक जागरूक इंसान हैं, ITR वगैरह को अच्छे से समझते हैं, तो बिल्कुल आपको ITR फाइल करना चाहिए, भले ही आप क्यों ना पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपये ही पर मंथ में invest क्यों ना करते हो। तो ये वो सारी बातें थी जिसको मैंने आज की वीडियो के अंदर में आप सभी को बताने की कोशिश की। I hope कि आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अवेयर हो पाए, ताकि वो भी जानकार हो पाए कि हमें ITR फाइल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।